Haqdarshak बनने से पहले तो मैं साधारण घर की गृहिणी थी, ऐसा कुछ काम वगैरह तो कुछ करती नहीं थी। बाहर जाने का तो सोचना भी नहीं था क्योंकि Haqdarshak बनने से पहले जो है वो कुएँ का मेंढक रहता है, उसी तरह हम एक अपने गाँव में ही रहते थे। जब मैंने Haqdarshak ये संस्था आई, उस पर मैंने जब सीखा, वहाँ पर जाके ट्रेनिंग ली, उसके बाद मुझे लगा कि नहीं, ये हमारे ही जैसे लोगों के लिए एक बहुत अच्छा प्लेटफॉर्म है जिस पे हमको काम करना चाहिए। सीखने के साथ साथ लोगों में भी जागरूकता लानी और उनको भी ये जानकारी देनी ज़रूरी है जो हमारे ही बीच रह के हमको मालूम होनी चाहिए। और जो भी था, फिर मैंने थोड़ा थोड़ा करके धीरे से अपनी हिचकिचाहट, बात करने में लोगों को जो के सामने जो परेशानियाँ आती हैं, सिर ढको, कैसे बोलेंगे अपने आप को, कहीं बुरा किसी को ना लगे, इस बात का भी। फिर जैसे ही मैंने स्टार्ट किया, थोड़े से एक घर से दो घर से, फिर मेरी झिझक भी थोड़ी सी दूर हो गई। Haqdarshak में मैंने काम किया तो लोगों को जागरूक किया, जानकारी के साथ साथ इसमें मुझे एक अच्छा बेनिफिट मिला, मेरी आय का एक स्रोत बना, जिससे ये मेरे घर परिवार से लेकर सारे लोग इतने खुश हुए कि पूछिए मत कि तूने इतना कमाया, मेरे से ज़्यादा। मिस्टर भी बोल रहे थे तू भी कमाने वाली हो गई, ऐसा करके। जब मेरी सासू अम्मा की आंखों पे एक्चुअल में आंसू आ गए सर, जब मैंने उनको पैसे दिए कि मेरी एक महीने की कमाई साढ़े पाँच हज़ार रुपये, मेरे लिए उस टाइम मैं बोल नहीं सकती सर, इतना अच्छा महसूस हुआ कि मैंने लोगों की भलाई की तो मुझे ये आ रहा है। काश ये अगर Haqdarshak दो तीन साल पहले ही आया हुआ तो आज मेरी कहाँ से कहाँ तक इनकम होती।